दोस्तों, ये कहानी है एक किसान के बेटे की, जिसने खुद के दम पर अरबों रुपए की एक कंपनी खड़ी कर दी। ये कहानी है एक ऐसे पिता की, जिसने कम उम्र में ही अपनी बेटी को खो दिया। ये कहानी है एक ऐसे शख्स की, जिसने अपने सपने को पूरा करने के लिए एक अच्छी खासी सरकारी नौकरी छोड़ दी।
दोस्तों, हम बात कर रहे हैं nirma डिटर्जेंट पाउडर की, जिसने उस समय के दौर में मार्केट में तहलका मचा दिया था। ऐसे में एक सवाल भी खड़ा होता है कि आखिरकार डिटर्जेंट पाउडर के पैकेट पर यह छोटी सी बच्ची कौन है? जी हाँ, डिटर्जेंट पाउडर के पैकेट पर एक छोटी सी बच्ची सफेद फ्रॉक पहने नजर आती है। समय के साथ साथ टीवी विज्ञापन में अलग अलग कैरेक्टर भी आ गए, लेकिन पैकेट पर बनी यह छोटी सी बच्ची तब से अब तक एक ही है। ऐसे में दिलचस्पी बढ़ जाती है कि आखिरकार यह बच्ची कौन है। तो दोस्तों, इस बच्ची की कहानी भी बड़ी दुख भरी है। दोस्तों, कहानी की शुरुआत होती है 1945 से। इसी साल karsanbhaipatel का जन्म उत्तरी गुजरात में एक किसान परिवार में हुआ था। करसन भाई ने केमिस्ट्री से स्नातक की डिग्री प्राप्त की। पहले तो उनका सपना था कि वो खुद का कुछ व्यवसाय करे, लेकिन घर की आर्थिक स्थिति ठीक न होने के कारण ये सपना पूरा नहीं हो सकता था। ग्रेजुएशन कंप्लीट होने के बाद करसन भाई ने अपने लिए नौकरी तलाशना शुरू कर दी।
कुछ दिनों में उन्हें कॉटन मिल्स में नौकरी मिल गई। यहाँ पर कुछ महीना काम करने के बाद माइनिंग डिपार्टमेंट में लैब टेक्नीशियन की सरकारी नौकरी मिल गई, लेकिन उनका सपना खुद का व्यवसाय शुरू करने का था। यहाँ तक तो सब ठीक चल रहा था और karsanbhaipatel अपने परिवार के साथ खुश थे, लेकिन कुछ दिनों के बाद एक ऐसा हादसा हुआ जिसने कि सब कुछ बदल कर रख दिया। दोस्तों, करसन भाई की एक बेटी थी, नाम था निरुपमा, लेकिन प्यार से सभी उसे nirma बुलाते थे। निरुपमा अभी स्कूल में ही पढ़ रही थी। एक दिन एक रोड हादसे में उसकी मौत हो गई। करसन भाई और उनके परिवार पर दुखों का पहाड़ टूट पड़ा। एक पिता होने के नाते करसन भाई की यही ख्वाहिश थी कि एक दिन उनकी बेटी दुनिया में खूब नाम कमाए। अपने जिगर के टुकड़े को खो देने का दुख करसन भाई को अंदर तक तोड़ चुका था, लेकिन वहीं से उन्होंने फिर हिम्मत भी पाई। उन्होंने तय किया कि वह nirma को अमर कर देंगे। इसके बाद उन्होंने खुद का बिजनेस यानी कि वॉशिंग पाउडर बनाने की ठानी। अपने घर के पीछे वो प्रयोग कर रहे थे, लेकिन एक दिन वॉशिंग पाउडर का फार्मूला खोजने में वो सफल भी हो गए। साल उन्नीस सौ उनसत्तर में गुजरात के करसन भाई ने nirma वॉशिंग पाउडर की शुरुआत की और पैकेट पर nirma की तस्वीर लगाना शुरू कर दी। तब के दौर में तस्वीर कम खींची जाती थी, ऐसे में निरुपमा की झूमती हुई इस सुंदर सी तस्वीर को पैकेट पर जगह दी गई। लेकिन बाजार में उतरने और कंपटीशन के कारण करसन भाई को बहुत दिक्कतें भी आई। एक दौर ऐसा भी आया जब उनको लगा कि उनका यह सपना कभी पूरा नहीं हो पाएगा। उस समय बाजार में दूसरे अच्छे डिटर्जेंट की कीमत पंद्रह रुपए प्रति किलो थी। करसन भाई ने nirma को महज तीन रुपए प्रति किलो के दर से बेचना शुरू किया। कम आमदनी वाले परिवार के लिए यह अच्छा विकल्प था। करसन भाई सरकारी नौकरी भी करते थे, बेटी के नाम को अमर बनाने का सपना लिए वह पहले ऑफिस का काम करते थे, फिर ऑफिस से आने के बाद साइकिल से लोगों के घर घर वॉशिंग पाउडर बेचते थे और उन्हें अपने पाउडर पर इतना विश्वास था कि वह इस डिटर्जेंट पाउडर को 100% गारंटी पर बेचते थे। और इनका पाउडर इतना अच्छा क्वालिटी का था कि कोई एक बार खरीद लेता तो दोबारा वापस नहीं करता था। धीरे धीरे अहमदाबाद में इस डिटर्जेंट पाउडर को सभी जानने लगे। वॉशिंग पाउडर बनाने से लेकर बेचने तक का काम करसन भाई खुद करते थे। काम बढ़ा तो उन्होंने अपनी नौकरी भी छोड़ दी, दूसरे लोगों को भी अपने काम में जोड़ा जो दुकानों पर जाकर वॉशिंग पाउडर बेचते थे। लेकिन शुरुआत में दुकान वाले भी इनका वॉशिंग पाउडर नहीं लेते थे। फिर बाद में इसी के साथ थोड़ी समस्या भी आने लगी। दुकानदार उधारी पर माल वॉशिंग पाउडर उठाने लगे। जब पैसे देने की समय आता तो आनाकानी भी शुरू हो जाती। व्यापार में घाटा होने लगा। करसन भाई समझ नहीं पा रहे थे कि अब क्या किया जाए। उन्हें यह लगने लगा कि वह हार गए हैं। लेकिन फिर उन्हें एक उपाय सूझा। उन्होंने तय किया कि वह एक टीवी विज्ञापन बनवाएंगे। टीम की मीटिंग बुलाकर विज्ञापन बनाने का फैसला किया गया। यह शानदार जिंगल तैयार हुआ। लेकिन इसी के साथ करसन ने एक और प्लान बनाया। उन्होंने विज्ञापन के टीवी पर आने से पहले बाजार से nirma के सारे पैकेट उठवा लिए।
Nirma Nirmawashingpovder Nirma का पाउडर और झाग ढेर सारा। हेमा, रेखा, जया और सुषमा, सबकी पसंद nirma.
जिंगल लोगों की जुबान पर चढ़ गया। लोग बाजार में वॉशिंग पाउडर ढूंढने लगे। अब दुकानदारों के लिए nirma डिटर्जेंट रखना और बेचना मजबूरी बन गई। पहले जो दुकानदार nirma वॉशिंग पाउडर को उधार खरीदते थे, फिर वही दुकानदार बुकिंग पर ही एडवांस पैसे देने लगे। इस तरह यह वॉशिंग पाउडर देश भर में पॉपुलर हो गया। साथ ही करसन भाई का निरुपमा को अमर बनाने का ख्वाब भी पूरा हो गया। फिर करसन भाई की कंपनी इतनी अच्छी चल रही थी कि ये उस साल सबसे ज्यादा बिकने वाला वॉशिंग पाउडर भी बन गया। और साल 1988 के आते आते इसने 60% मार्केट शेयर पर अपना कब्जा कर लिया था। दोस्तों, ये वही दौर था जब nirma ने 10 सालों तक किसी वॉशिंग पाउडर को अपने आसपास भटकने भी न दिया, यानी कि मार्केट में इसकी सेल आसमान छू रही थी। इसके बाद nirma ने nirma साबुन भी मार्केट में उतारा। nirma डिटर्जेंट की तरह nirma साबुन का सौंदर्य nirma साबुन भी काफी पॉपुलर हुआ। लेकिन फिर ऐसा क्या हुआ जिसने धीरे-धीरे nirma पाउडर की मांग कम होने लगी और आज तो nirma पाउडर गायब ही हो गया। दोस्तों, जिस nirma वॉशिंग पाउडर का मार्केट शेयर 60% था वो अब सिर्फ करीब 6% ही रह गया है। दरअसल दोस्तों, nirma वॉशिंग पाउडर के डूबने के कई कारण हैं, तो चलिए उन्हें समझने की कोशिश करते हैं। पहला है इनोवेशन। दोस्तों, nirma पाउडर के फेल होने का मुख्य कारण यह है कि nirma ने समय के साथ अपने प्रोडक्ट को इनोवेट नहीं किया, इसलिए नए-नए कंपटीशन आते गए और nirma के साथ-साथ इनोवेशन नहीं कर पाई और यहाँ पीछे रह गया। दूसरा है डाइवर्सिफिकेशन। एजुकेशन, सीमेंट, केमिकल, इन सभी बिजनेस के अंदर nirma हाथ आजमा चुके थे, गलत कुछ नहीं है, लेकिन इनका मेन बिजनेस था nirma, उसमें ध्यान देना कम कर दिया, जिससे कंपटीशन के साथ नहीं चल सके और लोगों की जरूरत को समझने में नाकामयाब रहे और nirma के सेल घटती गई।
तीसरा है कंज्यूमर परफेक्शन। दोस्तों, nirma ने शुरुआत से ही अपनी एक ऐसी छवि बनाई थी जिससे लोगों को ये सस्ता और मिडिल क्लास ब्रांड नजर आता था। 2010 के बाद मार्केट में चेंज होने लगा और जो ये सस्ते वॉशिंग पाउडर की स्कीम इस कंपनी को पहले इतनी ऊंचाई तक लेकर गई, वही 2010 के बाद अपोजिट काम करने लगी। यानी कि लोगों को फिर nirma डिटर्जेंट सस्ता और लोकल लगने लगा। अब लोगों को सस्ता नहीं बल्कि लोगों को महंगे प्रोडक्ट और अच्छी पैकेजिंग तथा प्रीमियम नजर आने वाले प्रोडक्ट पसंद आने लगे। nirma ने इस परफेक्शन को चेंज करने की भी काफी कोशिश की और फिर nirma ने nirma blue, nirma advance, super nirma जैसे अलग-अलग प्रीमियम वॉशिंग पाउडर भी लॉन्च किया, लेकिन फिर भी यहाँ लोगों का परफेक्शन चेंज करने में असफल रहे। बस इन्हीं सब कारणों की वजह से nirma बाजार से गायब होता गया। तो दोस्तों, ये थी nirma पाउडर की अर्श से फर्श तक की कहानी। कैसी लगी? अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।